हेलो दोस्तों, आप हैं अपने Science Explainer चैनल पर और हम बात कर रहे हैं यूपी में हुए पीजीटी एग्ज़ाम की और मैं फिजिक्स क्वेश्चंस की लास्ट आंसर की लेके आया हूं। आशा करता हूं इससे पहले आपने सभी क्वेश्चनों को मिला लिया होगा और ये लास्ट आंसर दे रहे हैं। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट कर चलिए क्वेश्चन नंबर 107 स्टार्ट करते हैं। एक छोटा ठोस गोलक एक श्यान द्रव में गिराया जाता है। यह अंततः एक समान वेग से चलता है जो कहलाता है, तो इसे क्या कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है सी, क्रांतिक वेग कहते हैं इसको। 108 रुदोष्म प्रक्रम इस प्रकार से भी जाना जाता है, तो इसका ए ऑप्शन सही है, सम एंट्रोपिक, सम एंट्रोपिक से भी जाना जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 109, केपलर का द्वितीय नियम क्षेत्रीय वेग अचल रहता है, निम्न में से किस संरक्षण पर आधारित है? तो इसका सी है, कोणीय संवेग संरक्षण पर आधारित है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, किस ताप पर फ़ारेनहाइट और केल्विन ताप मापक्रमों पर एक समान इनके संख्यात्मक मान होते हैं? तो ए इसका राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट 111, जूल थॉमसन प्रभाव में निम्न में से कौन सी राशि नियत रहती है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी ऑप्शन है, एंट्रोपी नियत रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, दो प्रकाश तरंगों की तीव्रताओं का अनुपात 25:16 है, यदि वे व्यतिकरण करें तो परिणामी प्रतिरूप में महत्तम तथा न्यूनतम तीव्रताओं का अनुपात क्या होगा? तो देखिए, महत्तम और न्यूनतम तीव्रताओं का अनुपात निकालने का ये तरीका होता है कि आप इसको root I one plus root I two ऐसे करेंगे, नीचे डिनोमिनेटर में root I one minus root I two निकालेंगे इसको और इसका होल स्क्वायर कर देंगे। तो जब इससे सॉल्व करेंगे आप तो जो इसका राइट आंसर निकल के आएगा वो right answer option number D है, 81:1 है, तो डी ऑप्शन इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 113, एक प्रकाश किरण किसी पारदर्शी प्लेट पर ध्रुवण कोण पर आपतित होती है, यदि प्लेट का अपवर्तनांक रूट थ्री हो तो अपवर्तक कोण का मान, अपवर्तन कोण का मान क्या होगा? जो राइट ऑप्शन है वो बी है इसका, N equal to ten I P, तो टेन सिक्सटी।
तो इसका मान सिक्सटी होगा, बी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन होगा। Next one hundred fourteen, F one तथा एफ टू फोकस दूरी वाले दो लेंसों के मध्य के बीच की दूरी डी हो तो न्यूनतम गोलीय विवर्धन का मान कितना होगा? तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। एक वन हंड्रेड फोर्टीन का राइट ऑप्शन है A. Next question, question number one hundred fifteen, L भुजा वाले एक घन के केंद्र पर विद्युत आवेश क्यों रखा हुआ है तो घन के एक फलक से होकर निकलने वाला विद्युत फ्लक्स का मान कितना होगा? तो इसका ये है Q upon six epsilon naught होगा। गॉस के प्रमेय से आप जानते हैं किसी भी पृष्ठ से निकलने वाला कुल फ्लक्स का मान आवेश का वन अपॉन एप्सिलॉन जीरो गुना होता है, तो छः फलकों में से एक से पूछा है तो इसका right option Q upon six epsilon naught. Next question number one hundred sixteen, चालीस ओम के प्रतिरोध के एक तार को चित्र अनुसार वृत्ताकार मोड़ा गया है तो बिंदुओं ए तथा बी के बीच प्रभावी प्रतिरोध कितना होगा? तो देखिए ए से और बी तक का अगर इसका प्रतिरोध निकाला जाए तो आधे सर्कल का इसका हो गया ट्वेंटी ओम और इधर का चौथाई का टेन ओम, तो ये पूरा थर्टी हो गया और ये ए से बी बचा हुआ है दस, तो इस वन अपॉन थर्टी और वन अपॉन टेन को जब इसको मतलब तीस और दस को आप समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो जिसका जो राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट ऑप्शन होगा। तो वन हंड्रेड सिक्सटीन का जो आंसर होगा वो सी है। Next question number one hundred seventeen, fifty thousand volt त्वरक विभव वाली एक्स रे नलिका से प्राप्त विकिरण का न्यूनतम तरंगदैर्ध्य लगभग कितना होता है? तो देखिए इसको जब सॉल्व करेंगे आप तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो सी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन है। तो वन हंड्रेड सेवनटीन का जो राइट ऑप्शन है वो सी ऑप्शन राइट ऑप्शन है। Next question, question number one hundred eighteen, एक ट्रायोड में ग्रिड का प्रकार्य किस प्रकार नियंत्रित होता है? तो ग्रिड क्या कार्य करता है? तो ये एनोड धारा को नियंत्रित करता है। डी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन है। सौर ऊर्जा का क्या स्रोत है? तो सौर ऊर्जा नाभिकीय संलयन से प्राप्त होती है, तो इसका जो बी ऑप्शन है राइट ऑप्शन है। वन हंड्रेड ट्वेंटी, अर्ध तरंग दृष्टिकारी की अधिकतम दक्षता क्या होती है? तो हाफ वेव रेक्टिफायर की जो मैक्सिमम जो दक्षता होती है वो बी ऑप्शन है, फोर्टी पॉइंट सिक्स परसेंट इसकी दक्षता होती है।
Next question number 121, metre त्रिज्या वाले साबुन के एक बुलबुले को बुलबुले के अंदर अधिक दाब कितना होगा? तो अधिक दाब का देखिए P equal to P equal to forty upon R, forty upon R इस तरीके से फॉर्मूले सॉल्व करेंगे तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट ऑप्शन होगा। तो 121 का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी है। तो देखिए ये क्वेश्चन नंबर 112, इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है तो जो है क्वेश्चन नंबर इसको छोड़ देते हैं, इसको देख लीजिएगा। 123, दो परमाणु गैस की ग्राम अणुक विशिष्ट ऊष्मा का अनुपात क्या होता है? तो जो इसका अनुपात होता है वो वन ए है, इसका right answer 1.66। Next question number 124, यदि एनटीपी पर हाइड्रोजन अणु का वर्ग माध्य मूल वेग 1.84 किलोमीटर पर सेकेंड हो तो एनटीपी पर ऑक्सीजन के अणुओं का मान कितना होगा? तो जो इसका 124 का जो राइट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर डी है, is inversely proportional to root M. तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो इसका राइट ऑप्शन होगा डी। नेक्स्ट 125, एक इलेक्ट्रॉन दूरदर्शी का विभवांतर 20 किलो वोल्ट से 40 किलो वोल्ट कर दिया जाता है तो विभेदन क्षमता में क्या परिवर्तन होगा? तो इसका जो हो जाएगा आपका एक चौथाई, इसका डी ऑप्शन राइट ऑप्शन होगा। तो दोस्तों ये थे आपके क्वेश्चंस। और दोस्तों मैं आपको बताऊं, कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि इसका ये ऑप्शन सही होगा, इसका ये ऑप्शन सही होगा, तो कोई बात नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन क्वेश्चनों में, में गलतियां हो सकती हैं, बाकी सभी क्वेश्चन सही हैं। तो ये थे आपकी आंसर की। Thank you.